प्रणाम बच्चों कैसे हो आशा करता हूँ अपने अपने घरों में तुम सब लोग कुशल हो आज जो महम्मारी के कारण पांटशालों में जाकर पढ़ने का मौखा शात्रों को नहीं है इसी कारण सरकार ने जो आनलाइन क्लासेस चला रही है इसी सिलसिले में अध्यापकों से जो यूटूब के माध्यम से जो पार्ट पढ़ाने के लिए कहा गया है और अध्यापक पढ़ा रहे हैं आज दसवीक अक्षा का पांचमा पार्ट लोक गीत आपके सामने पढ़ाने आया हूँ मैं हूँ लाल मुहम्मद हिंदी अध्यापक जिला परिशत हुनत पाडशाला कुर्णवली तलाड़ मंडल बच्चों जो पाठ आज हम पढ़ाने और तुम लोग सुनने जा रहे हैं तो वह लोक गीत निभंध पाठ हैं इस निभंध के निभंध कार है भगवत शरण उपाध्याए भगवत शरण उपाध्याए लोक गीत लोक और गीत दो शब्दों के मेल से बना हुआ है लोक लोक शब्द का अर्द होता है जनता प्रजा और गीत गाना दोनों के मेल से बना है लोक गीत लोक गीत का अर्द होता है जनता का संगीत जनता का संगीत चलें अब इस पार्ट के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे, हर पार्ट में जो पहले जो पहल दिया जाता है वह है उन्मुखी करण, उन्मुखी करण, उन्मुखी करण के अंतरगत जो भी विशय को दिया जाता है वह जो अम्ष होता है इर्दगिर्द मुख्य पार् बंद रखने वाला होता है तो यहां जो उन्मुकी करन के अंतरगत जो दिया है इसका उद्देश है छात्रों का ध्यान मुख्य पाट से जोड़ना है उनका ध्यान पाट की ओर केंदरित करना है उन्मुकी करन का मुख्य उद्देश यहां जो दिया गया है जो उन्मुकी करन के अंतरगत एक छोटा सा लोकगीत महंदी है रचने वाली हातों में घ्री लाली कहे शकीलॆ अब हातों में खिलने वाली है तेरे मन को जीवन को नई खुशिया मिलने वाली है देखिए विभिन आउसरों और उत्सवों पर लोग गीतों का जो गायन होता है तो यहां जो दिया गया है लोग गीत मेहंदी है रचने वाली पिल्लालू मित्यलसू मेहंदी अन्टे गोरिंटाकू रचने वाली गोरिंटाक नी आखुलन कोसकोच्ची नूरी चेतुलकू पिटकोट वने टेट्ट्वांट बी जर्गुत्तू उन्दी मेहंदी है रचने वाली इपड़े ते चेतलकू आ गोरिंटाकू पिट्टकू तामो यर्रगा चेतला ने टेट्वांट बी पंडुत्ताई हातों मेह गहरी लाली इर्रगा आ चेतलू आ गोरिंटाक तो कड़कल लाडुत्ताई कहे सखियां अपड़े वरेते चरिकत्तेल उन्टारू वाल उन्टारू अब कलियां इपडु मोगलू हातों मेह खिलने वाली है चेलितों चेलिकत्तेल आंटारू नी चेतुललो मोगलू पूलगा आये टट्वांटी सामेयमों आसन्नम हैंदी हातों मेह खिलने वाली है तेरे मन को नी योका मनस्तो क्यू जीवन को नी योका जीवितान की नई खुश्या मिलने वाली है क्वत्ता संतोशालू आनंदालने केट्वांटी वी नीकु लगिस्ताई अनी चेलिकत्तेलू चेलितों मरी इविथंगा लोक गीत रूपमलो तेले पर्चन वेट्वांटी जरूत्तूंदी मोरी इकली रूपमलो रिचन वांटी देदेथे उन्दो विवाह संदर भालालो 12 तने 20 महन दी 12 तने 20 कारिक्रमा निरवहिस्तारू आ संदर भमलो मरी 21 लोग गीतनि अबिस पेर कोंटो वेंट अने 20 अहुत्तूंदी मरकसरी अलोगीत मेहंदी है रचने वाली हातों में गहरी लाली कहें सखियां अब कलियां हातों में खिलने वाली है तेरे मन को जीवन को नई खुश्यां मिलने वाली है मेहंदी गोरिंटा हात चेतलू गहरी लोतैना लाली यर्रनी तनम, कहे सक्षियां, सक्षियां चली कर्तेलू, कलियां मुगगलू, खिल्ना विकसीन चुटा, तेरे मनको नियोका मनसुकी, जीवनको जीवितानिकी, नई, टोटता, खोशियां संतोशालू, लभी चेविदंगा उन्नाई, दीन बिदा, कोणी प्रश्नलो मनमो, चली सकुन्नो, आप प्रश्नलो, हातों में क्या रचने वाली है, बोलो बच्चों, हातों में क्या रचने वाली है, हाँ, ठीक कहा है, हातों में मेहंदी रचने व सपाली है और एक परेश्ण बहुत खूब उतर दिया तुमने इस तरह के इताओं को क्या कहा जाता है तुम बोलो राजू नहीं बहुत खूब इस तरह के इताओं को लोक गीत कहा जाता है किन-किन संदरभों में लोग गीत गाए जाते हैं रानी तुम बोलो आ ठीक है सही सही उतर दी उत्सवों और ठ्योहारों और विभिन अवसरों पर लोकगीत गाये जाते हैं यह है उन्मुखी करन और इसके अंतरगत हम कुछ प्रश्न भी उच्छे हैं बहुत खुब बढ़िया उतर तुमने दी है तो अभी लोकगीतों के बारे में गांधी जी ने कहा था लोकगीतों में धरती गाती है देखिए कैसा है लोकगीतों में धरती गाती है धरती और पहाड गाते हैं नदियां गाती हैं उत्सवर और मेले रुतियें और परंपराएं गाती है। महत्मा गांदी ने क्या कहा? लोग गीतों में धर्ती गाती है। अर्धात धर्ती के संबन्दित लोग गीत गाये जाते हैं, पहाड के संबन्द में गीत गाये जाते हैं, और नदियों के संबन्द में गीत गाये जाते हैं, और उत्सवर मेले रुतियें और परंपराएं के संबन्द में लोग गीत गाये जाते हैं। तो चलो बच्चों अभी हम चलेंगे में लोक गीत फार्ट को देने का मुख्य उद्देश क्या है कि उद्देश, यहां हम उद्देश कना अर्दवी जानने की आवश्य गता है उद्देश तो यहां जो दिया गया है वह है उद्देश ये लोकगीत पाट को किस लक्ष दिया गया है इसको जानने की आवश्यकता हमें हैं निबंध विधा से परचित कराते हुए क्यों दिया गया है निबंध यह लोकगीत पाट निबंध रूप में दिया गया है निबंध रूप में देने से निबंध विधा से परचित कराते हुए निबंध क्या है व्यासम अंटे यह मिटी विध्यार्द लगू थेलिय परचाली निबंध लिखने की प्रेरना देना व्यासम वुराइट करकू पिल्ललानी प्रोचाहिन चाली लोग गीत लिखने के लिए प्रेरित करना वालु कुडा अन्टे वीरु कुडा लोग गीत रासे विधंगा में मलनी प्रोसाइन्स प्रमानी टेट्ट मन्टथी इपाटम इवट्णोंलो मुख्या उद्देश्यमू लोग गीत रासे वाल लेजाने उनका ध्यान को के लिए प्रमान जांके उसे प्रोसाइन्स प्रमानि के लिए आठाटमानी बन्डे बैसाद्ब्वा करने के लिए हम उनम्मुल करन को नगों बात्यामश्य में पड़ती है इसके उप्राइफ और उद देश क्या है उद्धेश क्या है है उसको भी हम जान चुके हैं अभी है विधा-विषेश विधा-विशेश विधा-विधा birth किस पद्धती में, किस रूप में इस पाठ को यहां दिया गया है, उसको भी जानने की आवशकता है लोकगीत निबंध पाठ है, तुम तो पहले ही सुन चुके हैं कि लोकगीत निबंध है यह लोक गित निबंध पाठे, निबंध का अर्द है बांध ना, सुन्दर और उचिश शब्दों के द्वारा भवों की प्रस्तुती ही निबंध है, सुन्दर, एला उंडालेंडी, चला अन्नंगा उंडाली, तगिनेट वंटी, पदाला कूर्प कूडा दानलो दप्पन सर यह लोक गित निबंध पाठमू, निबंध नंटे बांध ना, सुन्दर, अन्दांगा उंडाली, और उचिश शब्दों में, तगिनेट वंटी, पदाला कूडा मनमू, एमपिक चेसको वाली द्वारा, भावों की प्रस्तुती, भावालनु मनमू, वेक्तम चेईट मूख्या, उद्धेशम, विधा, विशेश, विधा, पद्धती, ये पद्धती, ये रूपम लो इवट ओनेटरक्ट मने जरीगिंदी, कड़ मनकू तलिस्पोएंदी, तरवाता, मरि इंत्त चकटी, इनिबंध पाठ एधैते उंदो, लोक गीत मरि धाननी, मनकू अनिंच अवसरमू, लेखक, परिचे, ये वरेइते, इपाठानी रासयारो, अतनियोक्का, परिचेम कूड तिलस्पोएंदी, मनकू चाला मुख्यमू, भगवत्चरण उपाध्याय हिंदी साहित्य के सुपरिचित रचनाकार है, मना, रच्चेतिगार नेट्वंटी, भगवत्च इनons रच्चेता, मना, भगवत्फचरण उपाध्याएगारो, हिंदी साहित्य Patient, सुपरिचित रच्चेति रच्चेता इनका जन्म मरी इद तटी गोप्प राचैता जन्मिंचिन अट्वंडी समुच्छम में हुआ पंतुमियोंदला पदो समुच्रम लो रचैते गारू जन्मिंचारू इन होने मना भगवश्यरण उपाद्यायगारू काथलू राचयारू कहानी, कविता, कवितलु राश्यारू, रिपोतार्ज, रिपोतार्ज, इंट एदैते मनमु प्रच्छक्षंगा एदैना घटननु वीक्षिंचिन अटलाईते, दानिनी वोक रिपोर्ट्टुगा थायर्चेटों अने टेट वन्टिदे रिपोतार्ज अन्टारू, रिपोतार्ज, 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 तून्था आम, ठून्था का अर्दु होता है जो सूखे पत्तों से बिना शाकाओं के जो पेड़ होता है उसको कहते हैं ठून्था यहाँ ठूँदा आम जो आमका पेड, सुखा हुआ आमका पेड जो गंगा गोदावरी यहे आदी इनकी प्रसिद्ध रचनाये हैं जो आपको सुनाया हूँ तो यहे भगवत शरण उपाध्यायजी के रचनाये हैं प्रसिद्ध रचनाये हैं चले हैं मच्चों, तुम्हारे लिए कुछ यहां सूचनाये हैं, छात्रों के लिए जो सूचनाये हैं, इनको ध्यान से पढ़नी चाहिए, और ध्यान से पढ़कर विशे को समझना है, और समझकर जो भी कटिन शब्द होते हैं, उन कटिन शब्दों के नीचे रेकांकित करनी चाहिए और उनकी चच्चा विशय प्रवेश ध्यान से पढ़िए जो यहां जो दिया गया है जो आगे जो देने वाला है तो विशय प्रवेश को ध्यान से पढ़िए पाच्य विशय समझिए पहले विशय प्रवेश को ध्यान से पढ़नी चाहिए और उसको समझनी चाहिए दूसरा पाट ध्यांसे पड़िये पाटको ध्यांसे पड़नी चाहिए पाटानी ध्यास पेट्टी चदवाली शब्द का आर्ण समझ में आये तों उसके लीचे रेका कीचिये चदविन अप्पुडु एदैना पदम्योका आर्धाम में तेलिये नेटलाईते धन किन्द गीतने टेट्वण्टिदी गीये वालेनों रेकांकी अंडर्लाइन रेकांकी शब्दोंके अर्द शब्द कोश में ढूंडिये ये दैते मीरु पदान की रेकांक गीचारो आपदम्योका आर्धाने मीरु निखंटूलो चूड़ंडी डिक्ष्चुनारी शब्द कोश समझ में ना आने वाले अम्ष होतो चात्र समुहो में या अध्यापक्से चर्चा कीजिए मीयोका फ्रेंड्स तो मी स्नेहित्वल तो चर्चिंचांडी मी स्नेहित्वल कुड रानाट्वंटी विश्यालू अंदुले ये मना तिरीनेक्ली वान्ट उण्टे मीयोका उपाध्यायनी तो वाटनी चर्चिंची संदेहालनो निवर्ति चेरसकोंडी विश्य प्रवेश के बारे में हम जानेंगे विश्य प्रवेश जो भी अंक्ष को हम अब तक पढ़े हैं जो पाठ को मैं बताया हूं तो लोक गीत लोक गीत का जो सार है वो पाठ का जो विशय है उसके अंतर्गत हम अब पढ़ेंगे और कुछ अम्ष सीखेंगे इल्ललू एदैते लोक गीत पाठ मुन गूर्ची निकु उंदुगा परिश्यम चेस्यानो अधे क्रममुलो आ पाठानिकी चेंदिन अट्ट्वण्टी विशयमू सारामशमू एदैते उन्दो दान्नी कूडा तिल्सको विशयन अट्वण्टी आवश्यकत यंदैना उन्दी मरी आ विशय प्रवेश Nuए इपyssड मनमू तिलसकोंगां विशय प्रवेश मीर प्रवेश अन्टे प्रवेश इन्चटकं दでल्लो प्रवेश इन्चालांडी इंतलो वका गादू पाठमलो की प्रवेश इन्चाली विशयम विशय प्रवेश प्रवेश नी इप्पुड मनमू थिल्सकुन्दा, विशय प्रवेश, मिर थिल्सू, प्रवेश अंटे प्रवेश इन्चटम, देल्लो प्रवेश इन्चालांडी, इन्टलोका गादू, पाटम लोकी प्रवेश इन्चाली, विशयम, विशय प्रवेश, एदैते टोपिक, विश्य मेध messy common do depend done लोगमा नामों प्रवेशिचाली अंते दानिन गुरिंची तीलुस्कोवाली लोथां इन अटवेञ्टे आज़ेय हेली हमारी संस्क्रिती में हमारी संस्क्रिती में लोकगीत और संगीत का अटूट संबन्द है चला चक का मारी विश्य प्रविश्ल मुद्धुगाने चप बढ़ीन दन्डि हमारी संस्कृती देखिये जो भारती जो संस्कृती है हमारी संस्कृती हमारी क्या है हम कौन है भारती है मनम यह वर हैंडी? भारतीय लों मन संस्कृती यह दैते हैं उन्दो अधी भारतीय संस्कृती आना पिल्लो बोड़त्तों दी मरी मन यका भारतीय संस्कृती नी वक पूतोट तो पोल्त तो जरिगेंदांडी पूतोट लो रकरकाल यनiantes वनटि पूल उन्टाएंडी? रकरकाल यन robi पूल उन्पडिक कूल्ड tadi अवन्नी कलसी आपूतोटक उन्दांवे देस्ताय हैंडी मन भारती संस्कृति कूला अट्वुणट देरंदी હારહી સંસ્કીતહીતીલો ભારહત દેશમ લો ग्रामीन प्रांता प्रजल द्वरा रचिंच वड़े टेट्वेंटी ये बैते मरी लोगईत उन्नायों अवी संगीतं इरेंडिंट की कूडा अटूट सम्मंध है वीडदियलेन अट्वेंटी सम्मंध मनीट अट्वेंटि इस लोगईत की मरियू संगीतान की उन्दी अटूट सम्मंद है मनोरंजन की दुनिया में आज भी लोग गीतों का महत पूर्श्थान है प्रजलयक्का मनसुलनी उल्लास परच्ष्थं लो नेट की कूडा लोग की तालयक्का प्रामक्यतनी ट्रटम्ट दी यंतेना भूंदी पिललो चुसेरा लोग गीतल योका प्राधन्यता प्रामिक्यता यंतुन्दो आज भी लोग गीतों का महत पूर्श्थान है चाला गोप स्थानमने ट्रटम्ट वन्टि दी मरे लोग गीत की वाड़ा उन्दी गीत संगीत के विना शोळेंडी इगीत पाटल का निवंडी संगीतां का निवंडी इवी मानव जीवेतों लेवनकोंडी मानव जीवेतों उहिंचतां की चाला कास्टंगा उन्टुन्दी यंदुकांटे मनलो उन्ट्वट्टी निरुचाहनी पारद्रोली उत्साहनी पेटट्वट्टी दे संगीतां मरी अदेले न पुडु मनसंता गोडा नेरस पली पोतां नेरसमाई पोतां अदे इकर चिप्तना रंडी गीतसंगीत के बिना लेकुम्डा गीतसंगीत के बिना हमारा मन मन मनस्वन से पहसोंटी नेरसा हो जाता हे नेरुच साहना ताहरेज पोतां मनम now हो जाता है प्रस्तुत निबंध में इकड़ी चिन अट्वंटी ये दैते निबंध व्यासम उन्न दो आ व्यासम लोग भारती लोक गीत का इंटे इलोक गीत नी मरी इंग्लिश लोग फोक सौंग संता रंडी पिलललू अदे विदंगा जानपद गीताललत गोडा विटन पेर कोंखेम दरगतों दि लोक गीत का वननं बड़री सुंदर ढंग से कियां कया है अट्वंटी मरी इयक का लोक गीत नी जानपद गीतालनी चाला चक्क ग इयो का पाटम लोग ने चलोंग्लिश लोग गीत अपने लोउच मधूरता लोच ताजगी सच्छंगा और लोक प्रियता लोकम में चेट 20 विगा में शास्त्री संगीत से भिन है शास्त्री यह शास्त्र से संबंध रखने वाला जो संगीत होता है वह शास्त्री है शास्त्री संगीत से भिन है लोक गीत शास्त्री संगीत से भिन है लोक गीत लोक प्रियता जो लोक में जो प्रिय हो ये संसार में जो पसंद हो वो है लोक प्रियता में शांस्री संगी से भिन है लोक गीत बिल्लालो इवैते लोक गीत उन्नायो अवी तमयका मधूरतनी कोमलत्वानी मरियू अदे वितंगा स्वाच्चतनु कोलपोकूंडा लोकम मेच्चे वितंगा मरि उन्नायी शास्री संगीता निकन्टे कोंचों भिन्नांगा योका लोक गीत ने टट्वान्टवी उन्नायी लोक गीत सीधे जनता के संगीत है इभी तिन्नगा रजलोलों लोचिन अट्वान्टी प्रजलोलों कूटिन अट्वान्टी संगीत हो इदी लोक गीत घर इल्ललो गाउं ग्रामाललो और मरियू नगर की जनता के गीत है नगर की नगरालो कुड़ा योक पाटलनो पाड़तों उंटारू गीत है ये इनके लिए साधना की जरुवत नहीं होती मरी लोक इतनी मनों पाड़ाली अंटे ये 20 साधना अभियासं कुड़ा 54.20 आवसं लेदू अन्पिरित और स्तिरी परतलों उंतों दी जरुरत नहीं होती इसकी जरुरत नहीं होती बच्चों, साधना की जरुरत होती है, बहुत थीक, बहुत तच्छे बताये हैं च्योहारों और विशेश अवसरों पर ये गाये जाते हैं सदासे यह गाये जाते रहे हैं यह पटनुचो इनके रचने वाले धी अधे वीदंगा वीटनी रासे टेट्ट्वांटी वारू, स्रिष्टींचे वारू, अधिकतर गाउंके लोगी ही है ग्रामीन प्रांतम लो यह रहे थे उन्टारो वारले यकुवगा दिरनी मरी धाचिन चितों वने टेट्वांट दी, इनके रचना में विशेश भाग लिया है, मुख्यांगा स्रीलू वगा प्रच्ची एकंगा वीटन वराये टोंट वने टेट्वांट दी, जरुबतुंद ये गीत बाजोंकी मदस्ते, मदत के विनाही, मरी मनों संगीतानी, मनों विविधरकलेन ट्वांटी, माध्यमाल दोरा पाटला दोरा मनों संगीतानी विट्टू उटा वंडी, विट्वीन न अपड़ु विबिन्ण मेंटेट्वांटी वार्ध येंत्र, इनस्ट्रुमें सवस्तनों लेव। येविते शास्रिया संगीत मेदेते उन्दों डानी काउस नेट्वाँटी इंस्ट्रूमेंट सेवाई ते उन्नायों अन्नी लोक गीत के अवसरम लेदू ये गीत बाजोंकी मदत्के विनाही या साधारन डोल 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 इन्ना डोल लोग टूंदांटे सालंडी आ डोल नी पट्टी कूर्चोनी गुम्पुगा समुभंगा कूर्चोनी तिललू येवक लोक गीत नी स्त्रीलू आलकुँचित मेने ट्रेट्वाँटि दी आउट्व जांज अधे विदंगा रेंडू कांस्य येवैते उन्टा यो कांस्य पुग्लेट्स लागुंटा येवक वाट्नी रंडु चेत्तूल तो कोड़ू वाइस्तू पाट्लू पाडु पाडुट्वू पूंटार दन्नी जांज अन्टारू अधे विदंगा कर्ताल चिड़ छेतिक धरिंची मारी कर्णचेर थेल्टाई विर्यकोड उन्टा येवक्ता येवक वाट्मी धुग्लेट्वा खूड साउन्ट्स चेर्स कुन्टू धान्ने संगीतंग भाविस्तू पाटुल पाडुट्वू पाड़ू पाडु पाडुटोने तरक्मेंट धि आओत्मे पिल्लन ग्रोवी, पिल्लन ग्रोवी लिकोड वाइस्तु योक लोग इतने आलपिस्तारू, आधी की मदस्य गाये जाते हैं, एवंडी? एवेते पिल्ललू स्यास्त्रिय संगीतों लू उपयेगिंच चेटट्वण्टी इस्ट्रूमेंट्स उपयेगिंच पोईन अपटकी क पूडा, इकड़ कुन्नी डोलग गानी वंडी, जान्ज गानी वंडी, करतालू बांसुरी, पिल्लन ग्रोवी गानी वंडी, डोल कानी वंडी, अधे विधंगा कांजरा, चीड़तलू, इविधंगा उन्नट्वण्टी, एवेते इस्ट्रूमेंट्स वाज्य एन्त रंट समयमी विधंगा उच्चिंदी अंटे, जब स्यास्त्री संगीत के सामने, स्यास्त्रीय संगीत मेधैते उन्न दो, दानी मुंदू, इनको हे सम्झादा आता था, नीचमय नट्वण्टिविगा, तक्वगा वीटनी चोट्वणे ट्वण्टिवण्टिदी, जरिगे दी, अभी हाल तक इनकी बड़ी उपेक्षा की जाती थी, निर्लक्षम, उपेक्षा कर्द क्या होता है, निर्लक्षम, उदासी नता आने ट्वण्टिवण्टिवण्टिवण्टिवण्टिवण्टिवण्टिवण्टिवण्टिवण्टिवण्टिवण्टिवण्टिवण् और जो लोगों की नजर फिरी है सामान्य प्रजानिकम वैपू यह वरी दुरुष्ट है ते मरलिन्दू तो साहिच और कलाट्य क्षेत्र में भी साहिच्यमों मरियू कडाला रंगम लो परिवर्तन हुआ नौर पनेट ट्वंट दी संभरिंचिंदी अनेक लोगोंने विविद बोलियोंके लोक साहिच्य मरियू अनेक मन्दी अनेक लोगोंने विविद विविन्नबै नट्वंटी बोली भाशकांटे तक्कुवा स्तायू नट्वंट दी बोली यहां मुखावरे के रूप में हम पढ़ सकते हैं यह मुखावरे का अर्द होता है निर्ने लेना निष्चे कर लेना और इस प्रकार के अनेक संग्रह अब्दक प्रकाशित हो गए हैं इस प्रकार के इविधमें नट्वांटी अनेक संग्रहिंच बड़िन नट्वांटी वाट नी मुद्रिंच प्रकाशित मुद्रिंच प्रकाशित जरी गिंदी तो आज का जो पार्ट जो विशेप्रवेश के अंतरगत हम जो पढ़ चुके हैं तो इससे संबंदित कुछ व्याकरना शोंक भी जानकारी प्राथ करने की आवश्यकता हैं चले अब हम उनकी और नजर डालें पदंडी मनमू आव्याकरनाम शालवाइप्ट कोड़ ब्रिष्ट नी वेड़ लामू मनमू एदैते हुंदो मत्र मतिका अलोक गीत ने ट्रट्ट वन्टिक दी चूड़ंडी लोक गीत इकड़ा लोक गीत इकड़ा लोक गीत इस लोक ने मनू इकड़ा उपसर का उपएगिन चामूँ वर इंको दगरा चूश्यारा इकड़ा पिलालो लोक प्रस गीत लोक गीत दो शब्दों का मेल से बना है लोक गीत क्या बना है लोक गीत बहुत अच्छा बताए हैं बच्चों अभी देखो पर प्लस लोक क्या होगा पर लोक होगा बच्चों एक बात हमें अब जानने की आवश्यकता है बताओ कि यहां जो लोक है यहां उपसर्व के रूप में जुड़ा है यहां प्रच्चे के रूप में जुड़ा है तो क्या इन दोनों का एक ही अर्द है या नहीं? कोई बता सकते हो? हाँ ठीक ही कहा है कुछ तक सही है तो यहां जब यहां लोक दिया गया है इसका अर्द होता है लोक गीत में जो लोक है उसका अर्द है जनता प्रजा और जिसमें जो लोक दिया गया है यह दुनिया और संसार तो इससे हमें क्या मालू होता है छात्रों? भिनार्द होते हैं एक शब्द के भिनार्द होते हैं चले अब आगे और वे कुछ सिखेंगे चलो बच्चे आप जान चुके हैं कि एक शब्द के भिनार्द होते हैं यहां हम उदाहन के लिए प्रसुत किये हैं जब लोग गीत में लोग जनता के रूप में हम इसका अर्द जानते हैं और जब पर लोग शब्द में जो लोग है उसको हम जानते हैं लोकमो प्रपंचमो अनि टोन्ठ मिश्यम हनको अर्द मोगतूंदी इंका कुणि मनमो चलसुनम मेहंदी मेहंदी का अर्द होता है गौरिंधा सखियाँ एक बचन है और सखियाँ बहुचन है कलियाँ कली मुगगाल। अदि रिद खेजाएंग कियाँ विकसिंचुटा। मन-मनस्वू, जीवन, जीवनमू लेधा, जीवितमू, नई, नूतन, खुशियां संतोषालू, खुशी, खुशियां, मिल्न, लभिन्चुटा, लेधा, दुर कोटा, अदे विदांगा, संधर्भ, संधर्भमुलू, निभन्द, वियासम, विधा, पध्धती, विदा, पध परिचित परिच्यम चोईता अधे विधेंगा प्रेरणा, motivation प्रेरणा नैट्टिक्ट मेंटदी कल्पिन्चितों अधे विधेंगा उद्देश, लक्षम इकड़ रेंडाम शाल मीकु पाटम लो नेरू प्रस्ता विंच्यानू उगड़ी उद्देश अन्चेप्ट्यानू उद्देश, इंगोड़ी मीकु रेंडो चेपड़ों आएं दिखड़ा, दो गोला हो में, तो यहाँ एक है उद्देश, यहाँ एक है उद्देश, तो अमारे जो पार्ट में जो दिया गया है, वहाँ है ये उद्देश, तो यहाँ उद्देश, आभी प्रायमो, opinion, इसक क्या होता है, अभी प्रायमो, opinion, जो भी हम लेक्ती से कुछ पूछते हैं, उसका जो अभी प्राय तो बताता है, और इसके बाद जो है उद्देश, उद्देश क्या होता है, एम, लक्षम, गोल, यहाँ जो जानिये, हमारे पार्टे पुस्तक में दिया गया है, प्रचना, प्रचनाये, और कहानी, कहानिया, कविता, कविताये, और निबंध, निबंध, अटूट, अटूट में उपसर्ग है, आ, अटूट, मनो रंजन, मनह प्लस रंजन, उसी प्रागार महत्व पूर्ण, महत्व प्लस पूर्ण, महत्व और पूर्ण, दो शब्दों प्रच्चे निके मन्टारू परसर्ग उपसर्ग परसर्ग मिर उपसर्ग वन पड़ुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद परसरगनी मरी परपाट पर्टान कावकाश उंटोंदी दानी मंचिगा गुट्ट्वेट कोंडी प्रत्य यन्ना परसरगन्ना ओकटे उसी प्रकार यहां जो दिया गया है लोक प्रियता लोक प्रिय प्लस ता प्रच्चे शास्त्री य शास्त्र प्लस य शास्त्र प्लस य श शहर, गाउं और शहर, स्त्री का जो अनिलिंग है पुरुष, स्त्री एकवचन रूप है, स्त्रिया बहुच रूप है, पुरुष एकवचन है, पुरुष बहुचन रूप भी वही होता है, उसी प्रकार हम कुछ अमश को यहां देखे हैं, बच्चों, जो अगले सत्र में हम जो लोगीत पार्ट का और जो बचा हुआ है, उसके बारे में जानकारी राप्त करेंगे, धन्यवार